हेलो फ्रेंड्स, एक और न्यू video में। आज इस video में Royal Enfield Classic 350 stealth black जो डार्क एडिशन के अंदर आती है। टोटल classic 350 के अंदर पांच वेरिएंट्स आते हैं, उसमें से ये है dark edition black colour. On road price कितना है, क्या ईएमआई पर आप इसको कैसे ले सकते हो, डाउन पेमेंट कितनी करनी पड़ेगी और कितनी महंगी पड़ेगी अगर आप ये बाइक किश्तों पर लेते हो तो। और अगर आप इस video को लास्ट तक देखते हो तो आपके सारे डाउट्स मैं क्लियर कर दूंगा इसी video में। सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे क्या मिलता है। तो फ्रंट में ही आपको दो पायलट लैम्प मिलते हैं, यानी कि टाइगर लाइट्स, और नीचे हैलोजन बल्ब इंडिकेटर्स मिलते हैं जो कि पूरे ब्लैक मैट फिनिशिंग के साथ में आते हैं। पहले इस बाइक में कुछ क्रोम मिलता था, बट अब यहाँ पे प्रॉपर आपको मैट फिनिशिंग मिलती है। और ये है इसके टेलीस्कोपिक सस्पेंशन, नीचे भी आपको पूरा मैट फिनिशिंग कर दी है। पहले यहाँ पे भी आपको क्रोम यानी कि सिल्वर कलर का ऑप्शन मिलता था। और इस बाइक के अंदर मडगार्ड भी आपको लोहे का मिलेगा और मैट फिनिशिंग के साथ में मिलेगा, ब्लैक कलर का आगे वाला या पीछे वाला। इस बाइक के अंदर सारे ही पार्ट्स लोहे का यूज किया गया, मेटल का यूज किया गया, तो कहीं भी आपको प्लास्टिक का यूज नहीं मिलेगा आगे से पीछे तक। पीछे देखते हैं क्या क्या चीजें आप पूरी ब्लैक कर दी गई है। यहाँ पे आप देखते हो तो ये पार्ट पहले क्रोम यानी कि सिल्वर कलर का मिलता था, बट यहाँ पे प्रॉपर अब मैट कर दिया पीछे से भी। तो हर जगह से आपको अब ये पार्ट, ये पार्ट और यहाँ पे सिर्फ छोटे छोटे स्क्रूज हैं वो आपको सिल्वर कलर के देखने को मिलेंगे। बाकी पूरी बाइक आपको मैट फिनिशिंग के साथ में मिलेगी जो काफ़ी अच्छी लगती है। ये है इसका साइड बॉडी पैनल्स। और यहाँ पे आप जब ब्लैक गार्ड की बात करते हो तो इसमें आपको ये पार्ट एसेसरीज का मिलता है जिसके प्राइसिंग पैंतीस सौ से पाँच हज़ार के बीच में वेरी करते हैं। आप चाहो कोई सा भी लगवा सकते हो, काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर भी ऑप्शंस मिलते हैं। टैंक के ऊपर आपको थर्टीन लीटर का फ्यूल टैंक मिलेगा मैट फिनिशिंग के साथ में। इसको थोड़ा मेंटेन करना मुश्किल होता है क्योंकि इसके ऊपर स्क्रैचेस वगैरह तो जल्दी से नहीं लगते हैं, लेकिन हाथ वगैरह से इसके ऊपर निशान रह जाते हैं। ये सब क्रोम के साथ में फ्यूल कैप, इसको यहाँ से ओपन करेंगे, फ्यूल डलवा सकते हो और इसका माइलेज जाता है फोर्टी से फोर्टी फाइव। आराम से आप चलाओगे तो इसको निकाल देगी, वरना थर्टी फाइव तो आप इससे निकाल ही सकते हो। ई ट्वेंटी का अपडेट आ चुका है, यानी कि और भी ज़्यादा इसका एवरेज अब बढ़ जाएगा। Twenty percent ethanol, eighty percent petrol के साथ में केपेबल चलने की हो गई है। उसके साथ अच्छी बात यह है कि ई ट्वेंटी का पेट्रोल भी अब पेट्रोल पंप से अवेलेबल हो जाता है। अब यहाँ पे राउंड शेप में रोटेटेड टाइप के स्विचेस मिलते हैं जो हंटर मेट्रो के अंदर भी आते हैं। हाई बीम, लो बीम ऊपर, उसके नीचे इंडिकेटर का स्विच और सबसे नीचे आपको मिलेगा हॉर्न का स्विच। उसके ऊपर आपको यहाँ पे ट्रिप का स्विच भी मिल जाता है। ग्रिप काफी अच्छी मिलती है क्योंकि इस बाइक के अंदर फिट एंड फिनिशिंग काफी अच्छे से मेंटेन की गई है, जिसकी वजह से ये बाइक वैल्यू फॉर मनी मिलती है। इस बाइक के अंदर आपको ब्लैक कलर के ही लीवर मिलेंगे दोनों, जो पहले सिल्वर कलर के आते थे, और यहाँ पे भी ब्लैक कलर कर दिया गया है। हैंडल के ऊपर भी ब्लैक कलर कर दिया गया है। ये पहले आपको सिल्वर कलर का मिलता था ये पार्ट भी। उसके बाद देखते हैं इस बाइक का मीटर कंसोल जो एनालॉग प्लस डिजिटल के अंदर आता है। राउंड शेप में ही आपको एनालॉग मीटर दिया गया है जिसमें एक सौ साठ की top speed शो करता है, लेकिन ये जाती है एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस। ऊपर की साइड में आपको कुछ इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, यहाँ पे क्रोम का टच मिलता है और ये इंडिकेशन आपको जो नॉर्मल मिलते हैं वो सारी बेसिक है इसके अंदर। और इस छोटी डिस्प्ले के अंदर भी आपको कुछ चीजें मिल जाती हैं जो मैं आपको आगे बताऊंगा। इसमें मिलता है आपको फ्यूल गेज की वार्निंग, यानी कि आप इसके अंदर पेट्रोल देख सकते हो कितना बाइक के अंदर बचा है। यहाँ से ट्रिप एडजस्ट कर सकते हो इस स्विच से। जब आप इसको प्रेस करते हो तो यहाँ पे आपको सबसे पहले मिलता है ऑडोमीटर, उसके बाद मिलता है ट्रिप वन, Trip two, then trip F आता है जब आपका पेट्रोल काफ़ी लो हो जाता है। टाइम भी इसके अंदर देख सकते हो और ये ट्रिपल नेविगेशन आप लगवा सकते हो, पाँच हज़ार रुपये उसकी कॉस्टिंग जाती है। अब यहाँ पे ये लॉक दे दिया है जो पहले आता था नीचे, ये काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग होता था, बट यहाँ पे Royal Enfield ने काफ़ी अच्छा काम किया है जो लॉक ऊपर ही दे दिया है। ये इसमें वेव की मिलती है जो काफ़ी क्लासिक लगती हैं, पहले इसमें काफ़ी ओल्ड टाइप की की मिलती थी, बट यहाँ पे Royal Enfield ने की भी चेंज कर दी है, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है। अब यहाँ पे राइट साइड में भी आपको सेम आपको हंटर मेट्योर वाला स्विच मिलता है, यहाँ पे भी ऑन ऑफ का, ये है इसका ऑफ कंडीशन, ये आइडल कंडीशन, और यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है। तो स्टार्ट करके देखते हैं classic 350 का साउंड कैसा है। ये B S six phase two है, तो यहाँ पे आपको साउंड डेफिनेटली ज़्यादा मिलेगा। बी एस सिक्स वाले में इससे पहले वाले मॉडल में इसमें यूसी इंजन आता था, उसमें साउंड आपको कम मिलता था, बट ये जे सीरीज़ का इंजन है, इसमें और ज़्यादा आपको साउंड डेफिनेटली मिलने वाला है। और साउंड की काफ़ी लोगों को ये दिक्कत रहती है, साउंड की प्रॉब्लम रहती है कि साउंड कम हो चुका है। अभी पीछे वाले सस्पेंशन जो है ना इसके, वो है सिक्स स्टेप एडजस्टेबल, और एम आर एफ के टायर आपको मिलते हैं पीछे 120 सेक्शन का टायर मिलता है। साइज में आपको दिखा देता हूँ, 120 80 18 इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील के साथ में रेड स्ट्रिप मिलती है ब्लैक के ऊपर, काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है। एलॉय व्हील का डिजाइन आप देख सकते हो, आर ई की बैजिंग भी मिल जाती है, मतलब ये ओरिजिनल चीज़ तो ओरिजिनल ही होती है, बाहर से आप लगवा लो वो फील नहीं आता है। एग्जॉस्ट भी इसका बॉक्सी कर दिया, मतलब थोड़ा छोटा कर दिया, पहले काफी लंबा एग्जॉस्ट आता था। नीचे आपको कैटालिटिक कन्वर्टर मिलेगा, यहाँ पे जो पहले ऊपर आता था यहीं पे आप इंस्टॉल कर दिया है, यहाँ से हटाने के बाद तो काफी अच्छा इसका लुक भी एक बन के आता है। वो मोटा मोटा काफी अजीब लगता था वहाँ पे। इंजन की बात कर लेते हैं, पूरा मैट फिनिशिंग के साथ इंजन कर दिया है जो काफी अच्छा लगता है, मेंटेन करने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। Royal Enfield की यहाँ पे बैजिंग मिल जाती है और फिनिशिंग देख लो आप, मैट फिनिशिंग। इंजन तो आप सब जानते हो, तीन सौ उनचास सीसी का single cylinder air cooled power produce करता है 20.2 bhp की और टॉर्क जनरेट करता है 27 न्यूटन मीटर का। यहाँ पे आपको top speed 125 की मिलती है। ये इसका फ्रंट फुट रेस्ट जो कि एसेसरीज का पार्ट है, ये है इसका ब्रेक लीवर, और पीछे आपको पिलियन के लिए फुट रेस्ट मिल जाता है जो ऑल ब्लैक ही इस बाइक को बनाया गया है। यहाँ पे कुछ स्टिकर classic 350 का मिल जाता है, ये साइड बॉडी पैनल, इसके अंदर बैटरी भी होती है और साथ ही इस बाइक के अंदर काफी ऑप्शन मिलते हैं लेग गार्ड के। तो प्राइस के हिसाब से आप जो चाहो वो लगवा सकते हो। एसेसरीज का पार्ट ये होता है डुअल ट्यूब यानी कि डुअल क्रेडल फ्रेम मिलता है। चेचिस कंपनी ने पूरी चेंज कर दी है, यहाँ से आप देख सकते हो। पहले सिंगल पाइप आता था, अब डुअल कर दिया है और इंजन भी चेंज कर दिया है। ये टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मैं आपको दिखा चुका हूँ। तीन सौ एमएम का बड़ा डिस्क ब्रेक आगे मिलता है, दो सत्तर का पीछे। Dual ABS, dual channel ABS, ByBre के कैलिपर्स भी मिलते हैं। तो ब्रेकिंग काफी एडवांस हो चुकी है, काफी कंफर्टेबल रहती है। एमआरएफ का टायर आगे भी और टायर साइज आप देख लो, यहाँ पे 190 बाई 19 इंच इसके एलॉय व्हील्स, 18 इंच के पीछे 19 इंच का आगे ये एलॉय व्हील्स आपको मिलते हैं इस बाइक के अंदर। ट्यूबलेस टायर है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अब बात करते हैं इसकी सीट के। आठ सौ एम की सीट हाइट और ये सीट कवर लगे हुए हैं, ये भी एसेसरीज का पार्ट है।
डुअल इसके अंदर सीट आती है, बुलेट के अंदर सिंगल आती है। ये इसका बैक रेस्ट, ये काफ़ी कंफर्टेबल होता है पिलियन के लिए जो पीछे बंदा बैठता है उसके लिए। ये भी ऑप्शनल है, यानी कि एसेसरीज का पार्ट है, इसको भी आप लगवा सकते हो। सत्ताईस सौ रुपये इसकी प्राइसिंग है, वो मैं आगे बात करूंगा अभी जब आपको बताऊंगा ई एम आई ऑप्शन और ऑन रोड प्राइसिंग। पीछे आपको Royal Enfield का स्टिकर मिल जाएगा और पीछे वाला मडगार्ड भी ब्लैक कलर का है। राउंड शेप में इसकी टेल लाइट दे रखी है जो पहले नहीं आती थी, अभी इसको थोड़ा सा बड़ा कर दिया, लॉन्ग कर दिया, पहले छोटी आती थी। देखने में लुक्स डेफिनेटली चेंज हो चुके हैं। ये है इसके halogen bulb indicator, number plate के लिए स्पेस पीछे मिल जाता है। पूरा मडगार्ड भी आपको लोहे का मिलेगा, यानी मेटल का, कोई भी यहाँ पे प्लास्टिक का पार्ट यूज नहीं हुआ है। और एक काफी यूजफुल बात जो मैं बताना भूल गया, जो काफी प्रैक्टिकल है, इस बाइक के अंदर टायर आपको हाईवे और सिटी राइड के लिए कंफर्टेबल मिलते हैं और इस कलर का एक एडवांटेज है कि इसके अंदर आपको रस्टिंग की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी जो पहले आपको बाइक के अंदर देखने को मिलती थी। अब बात कर लेते हैं इस बाइक की डायमेंशन की, तो इसका व्हील बेस आता है तेरह सौ नब्बे एम एम, हाइट आती है एक हज़ार नब्बे एम एम, इसकी लेंथ है इक्कीस सौ पैंतालीस एम एम और इस बाइक की जो चौड़ाई है, विड्थ है, वो है सात सौ पिचासी एम एम। top speed एक सौ पच्चीस की जाती है। और अब बात कर लेते हैं इस बाइक के ऑन रोड प्राइसिंग की और ई एम आई ऑप्शन की। Royal Enfield classic 350 अगर आप ले रहे हो तो उसका एक्स शोरूम पड़ेगा 2024 में आपको दो लाख बीस हज़ार रुपये, ठीक है। एक्स शोरूम प्राइस दो लाख बीस हज़ार है, उसके अंदर मैंने दस हज़ार ऐड करे हैं। टूरिंग सीट आप लगवा लो, नेविगेशन आप लगवा लो, ये ऑप्शनल है। दस हज़ार रुपये अगर आप नहीं लगवाओगे तो बच जाएंगे। ओके, दो लाख तीस हज़ार रुपये हो गए। इंश्योरेंस आपको लगने वाला है ग्यारह हज़ार का, आर टी ओ लगने वाला है अठारह हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये का। ऑन रोड पूरा प्राइस हो जाता है, अभी इसके अंदर एसेसरीज ऐड नहीं है, दो लाख साठ हज़ार रुपये। एसेसरीज के अंदर ऑप्शनल में आपको ये चीज़ें मिल जाती हैं, ऑप्शनल है ये। जीरो डेप्थ इंश्योरेंस एक साल के लिए रहेगा। लेग गार्ड तीन हज़ार पैंतीस सौ से स्टार्ट होता है, साढ़े पाँच हज़ार तक जाता है, कोई सा भी आप लगा सकते हो, ये भी ऑप्शनल है। सम गार्ड यानी कि जो इंजन को प्रोटेक्ट करता है वो तैंतीस सौ रुपये। बैक रेस्ट पीछे पिलियन के लिए बैठता है जो बंदा, उसके लिए बैक रेस्ट अगर आप चाहो तो लगवा लो। टोटल ग्यारह हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये इसका बैठ रहा है एसेसरीज़ का, जो इसके अंदर ऐड होगा ऑन रोड के अंदर। यहाँ पे ऐड हो चुका है, कितना हो गया, दो लाख इकहत्तर हज़ार रुपये मोटा मोटा। उसके साथ इस अमाउंट के अंदर आपको और क्या मिलेगा साथ में, बाइक शोरूम से बाइक के साथ हेलमेट फ्री एक, ठीक है, वाइज़र ओपन वाला हेलमेट देते हैं वो। चार सर्विस आपको लेबर फ्री मिलेगी जब सर्विस करवाने जाएंगे, ठीक है। सर्विस पहले होती है पाँच सौ पे, फिर होती है पाँच हज़ार पे, ठीक है। और ये आप जब सर्विस करवाते हो तो आपको ये फोर्टी फाइव डेज़ के अंदर करवानी है, ठीक है, और ये करवानी है एक सौ अस्सी दिन के अंदर। पहली दूसरी हो गई, तीसरी होती है दस हज़ार पे, पाँच हज़ार के बाद दस हज़ार पे, दस हज़ार तीन सौ पैंसठ यानी कि एक साल के अंदर आपको अंडर करवानी होती है वो सर्विस, दस हज़ार हो गए जाते। उसके बाद आती है चौथी, यहाँ पे पंद्रह हज़ार पे, जो आपको करवानी है पाँच सौ चालीस दिन के अंदर, ठीक है। ये कुछ सर्विस का हो जाता है।
तीन साल की वारंटी मिलती है और तीस हज़ार किलोमीटर के चलने की गारंटी मिलती है। आरसी मिल जाएगी यहाँ पर और नंबर प्लेट मिलेगी, जो शोरूम से आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है, इसका आप ध्यान रखना। अब आ जाते हैं ईएमआई ऑप्शंस पे। तो ईएमआई ऑप्शंस पे लोन अगर आप करवाते हो, ये हमारा टोटल अमाउंट बैठा था दो लाख इकहत्तर हज़ार रुपये। लोन इसके ऊपर होगा एट्टी फाइव परसेंट जो आपको शोरूम करके देगा, यानी कंपनी करके दे रही है। इसका मतलब ये इस अमाउंट पे आपको लोन होगा। इसमें से हम ये माइनस कर देंगे तो ये आएगा, यानी कि चालीस हज़ार रुपये आपको मिनिमम देने पड़ेंगे शोरूम को। ये बैंक चार्जेस होंगे जिस बैंक से आप लोन करवा रहे हो, ठीक है। तो टोटल डाउन पेमेंट आपको चवालीस हज़ार रुपये, पैंतालीस हज़ार रुपये ऑलमोस्ट पड़ जाएगी। अब ईएमआई आप अट्ठारह महीने के लिए अगर लेते हो, यानी कि डेढ़ साल के लिए, मैं आपसे बोलूँगा जितने ज़्यादा आप डाउन पेमेंट कर सको उतना कर देना, क्योंकि जितना ज़्यादा डाउन पेमेंट करोगे तो आपका इंटरेस्ट बच जाएगा, जो आपको एक्स्ट्रा पैसे देने वो बच जाएंगे, ठीक है। ये चालीस हज़ार है या एक लाख भी, डेढ़ लाख भी कर सकते हो, अस्सी हज़ार, नब्बे हज़ार भी कर सकते हो, ठीक है। ये कम से कम मैंने लिए हैं क्योंकि लोग कम से कम में अगर चाहो तो पैसे नहीं है, आप बुलेट लेना चाहते हो, सपना होता है काफ़ी लोगों का, तो आप इसको ले सकते हो, ठीक है, कम से कम में ये ऑप्शन है। चौदह हज़ार तीन सौ बानवे रुपये अट्ठारह महीने तक आपको पे करने पड़ेंगे हर महीने डेढ़ साल के लिए, जिसमें आप एक्स्ट्रा पे कर रहे हो इंटरेस्ट बत्तीस हज़ार रुपये का। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना। दो साल के लिए ग्यारह हज़ार एक सौ पचासी रुपये चौबीस महीने के लिए आपको पे करने पड़ेंगे, ठीक है, हर महीने चौबीस महीने तक दो साल के लिए फोर्टी वन, ठीक है, forty one thousand almost forty two हो जाएंगे ये। छः महीने, सॉरी छत्तीस महीने तीन साल के लिए सात हज़ार नौ सौ सत्तावन, यानी कि आठ हज़ार रुपये, इसको भी राउंड ऑफ कर लो तीन साल के लिए। कितने एक्स्ट्रा दे रहे हो? साठ हज़ार, इकसठ हज़ार रुपये एक्स्ट्रा तीन साल तक। और यहाँ पे आता है हमारा फोर्टी एट मंथ, यानी कि चार साल के लिए छः हज़ार चार सौ बीस रुपये आपको हर महीने पे करने पड़ेंगे चार साल तक, और उसके लिए आप इक्यासी बयासी हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दोगे। फ्लैट इंटरेस्ट रेट कितना आ गया? एट पॉइंट वन नाइन। तो ये सिविल पे डिपेंड करता है, आपका सिविल थोड़ा अच्छा होगा तो आप उसको आठ भी करा सकते हो, सेवन पॉइंट नाइन नाइन भी करा सकते हो, ठीक है, डिपेंड करता है वो चीज़ें। अब बात आ जाती है Documents की, क्या क्या Documents आपको लगेंगे। PAN card, Aadhaar card, electricity bill, या आपकी सैलरी स्लिप है या आरटीआर है, और आपके बैंक की पासबुक और एक पासपोर्ट साइज फोटो। ये सारे Documents आपको लेके जाने हैं और अपनी बाइक दो से पाँच हज़ार रुपये बुकिंग अमाउंट देके बुक कर देनी है। काफ़ी जगह पे शोरूम्स के अंदर वेटिंग होती है, बट काफ़ी जगह पे वेटिंग नहीं होती है। तो I hope मैंने सारी चीज़ आपको क्लियर कर दी है इस video के माध्यम से, इस video के थ्रू। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन है कमेंट करके जरूर पूछना, मैं रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आपको अपनी सिटी का प्राइस पूछना है, ईएमआई पूछना है, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर उस पर video बनाऊंगा। Thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट video में।